सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक satya ghatna, बहुत ही दर्द भरी मर्मस्पर्शी है। तो ये satya ghatna मेरे साथ शेयर की है बिहार से रेखा जी। रेखा जी बताती हैं कि उनके साथ उनके laddu gopal का क्या रिश्ता है और वो उन्हें कैसे अनुभूति कराते हैं। तो इस satya ghatna के माध्यम से आप सुनिएगा और अगर वीडियो अच्छे लगें तो प्लीज़ लाइक कर दिया करिए, चैनल में न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो रेखा जी के जो laddu gopal हैं बहुत ही चमत्कारी हैं, बहुत दया करते हैं, बहुत कृपा करते हैं और रेखा जी को बहुत अनुभव भी होते हैं इस बात के। तो लेकिन उनके साथ उनके जीवन में ऐसी घटनाएँ घटी, ऐसी घटना घटी है कि जिसको वो दोबारा सोचना भी नहीं चाहती कि ऐसा भी हो सकता है। इनके जो laddu gopal हैं ना, बहुत दयालु हैं, बहुत। और एक बात बताएँ, जो, जो भी laddu gopal होते हैं, जिनके घर में भी laddu gopal होते हैं ना, वो सब बहुत दयालु होते हैं। ऐसे नहीं कि किसी एक के ही laddu gopal दयालु होते हैं या कि कृपा करते हैं या अनुभूति कराते हैं। सबके laddu gopal अनुभूति भी कराते हैं और सबके laddu gopal कृपा भी करते हैं। लेकिन बस हमें उस उनकी कृपा को और उनकी अनुभूतियों को समझना होता है। बस हम समझ नहीं पाते, हम में कमी रहती है, भगवान में कोई कमी नहीं है। और कोई भी laddu gopal, चाहे वो बड़े हों या चाहे छोटे हों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि छोटे वाले laddu gopal कृपा नहीं करते और बड़े वाले laddu gopal कृपा करते हैं। छोटे भी उतनी कृपा करते हैं जितने कि बड़े। तो जो रेखा जी थी, उनके पास एक छोटे से प्यारे से laddu gopal थे जिनकी वो सेवा करती थी। और ये सेवा उन्होंने तब से शुरू की, इनकी माँ थी, अब नहीं है, जो कि इनको आ, मतलब माँ ने आखिरी टाइम पे रेखा जी के हाथ में वो laddu gopal दिए थे कि मेरी तबीयत ठीक नहीं रह रह रही है, क्या पता मैं कब चली जाऊँ, इसलिए मैं अपने मतलब अपने होश हवास में उन्होंने रेखा जी को सौंप के गई थी कि अब अब तुम इनकी देखभाल करो, इनकी सेवा करो, अब तुम्हारे भरोसे मैं इनको छोड़ रही हूँ। और जब से ये रेखा जी ने laddu gopal की सेवा करनी शुरू की, उनके जीवन में परिवर्तन आ गया। वो पहले बहुत आलसी थी, किसी भी बहुत लापरवाह थी, ऐसे वो बताती हैं कि किसी चीज़ में कोई ध्यान नहीं लगता था। लेकिन जब से वो laddu gopal की सेवा शुरू कर दी हैं, जब से वो laddu gopal की सेवा करने लगी, इतनी कृपा हुई, इतनी दया हुई कि हर एक काम टाइम से करना, हर एक चीज़ के लिए वो भगवान की सेवा के लिए इतनी मतलब तत्पर रहती हैं, इतनी हर एक चीज़ में भगवान की पूजा पाठ आगे, चाहे वो भगवान की पूजा पाठ हो या घर के कोई भी काम हो, कभी किसी चीज़ के लिए मना नहीं करती। और जब से वो सेवा करने लगी है ना, उनके अंदर वो कहती हैं कि एक अलग ही परिवर्तन आ गया है। उनको कोई कोई मतलब एक वो चीज़ होती है ना कि दूसरों को देख के हमारे मन में वो होना कि हमारे पास भी ये हो, हमारे पास भी वो हो। रेखा जी कहती हैं कि जब तक मैं laddu gopal की सेवा नहीं करती थी तो मैं दूसरों को देख के बहुत मेरे मन में आता था कि मेरे पास ऐसा क्यों नहीं है, मैं ऐसी क्यों नहीं हूँ। लेकिन जब से सेवा करने लगी हूँ तो ये भाव पता नहीं मेरे कहाँ चले गए। बस मेरा जो मन है बस उनके श्री कृष्ण के चरणों में है और मेरे अंदर इतनी शांति रहने लगी है, इतना मन मेरा खुश रहने लगा है, जो कि मन मेरा इतना मतलब वैसा रहता था, भटकता सा रहता था, लेकिन जब से मैंने सेवा शुरू कर दी है तब से उनकी कृपा हुई और मेरे जो मन है, जो मेरा चित्त है वो शांत हुआ और भगवान के चरणों में लगा। तो ये होता है, ये किसी भी आप laddu gopal के भक्त या किसी भी भगवान के भक्तों से पूछिएगा, वो जो भी सेवा करने लगते हैं ना, वो मन से बड़े शांत हो जाते हैं। अब उन एक जो भटकाव होता है ना जीवन में, वो भटकाव ख़त्म हो जाता है जब हम भगवान की भक्ति करने लगते हैं, जब हम भगवान की शरण में चले जाते हैं तो ये एक समझदारी आ जाती है। ये भगवान की ही कृपा समझो, इतना ज्ञान आ जाता है कि किसी चीज़ के लिए हमारे मन में वो रहती ही नहीं है। बिना कहे, बिना किसी चीज़ के भगवान वो चीज़ हमारी पूरी करने लगते हैं। हमें लालच भी नहीं रहता और ना किसी चीज़ का अभाव रहता हमारे जीवन में। ये हर laddu gopal के भक्त ये इस बात को समझ सकता है। जो भी भगवान के भक्त हैं ना, वो बहुत सच में laddu gopal की कृपा का तो शब्दों में वर्णन नहीं किया जा सकता। इतने दयालु, इतने कृपालु होते हैं। तो रेखा जी के साथ क्या हुआ था कि जब उनकी माँ जो थी वो ख़त्म हो गई तो इनकी मतलब पूरी जिम्मेदारी laddu gopal की अब रेखा जी के ऊपर आ गई और इनके घर में इनकी भाभी भी थी और जो ये थी रेखा जी थी वो मतलब अपने भाई से छोटी थी, इतनी भी छोटी नहीं थी, इतनी थी कि शादी के लायक थी। तो ये जो थी रेखा जी कह थी कि उनका मन ही नहीं था कि वो शादी करें। उनका मन आप कृष्ण भगवान के चरणों में, laddu gopal के चरणों में ऐसे रमा था कि वो उनको ना विरक्ति सी आ गई थी। साध्वी वाला जीवन उन्होंने अपना लिया था। उन्होंने कोई भी उनसे शादी की बात करता वो साफ मना कर देती। उन्होंने सोच लिया था कि मुझे अब शादी नहीं करना है, दुनिया के झंझटों में नहीं पड़ना है, मुझे सिर्फ कृष्ण भक्ति में रहना है, मुझे भगवान की चरणों में रहना है, उनकी सेवा करना है। लेकिन ये चीज़ उसकी भाभी को खलने लगी थी। वो सोचती थी कि इसकी शादी हो और ये यहाँ से जाए, क्योंकि उसकी और उसकी भाभी की बिल्कुल नहीं बनती थी। इसलिए नहीं बनती थी क्योंकि जो रेखा जी थी वो laddu gopal की भक्त थी और जो भाभी थी उनको ये सब चीज़ें बिल्कुल पसंद नहीं थी। उनको ये सब चीज़ ढोंग लगती थी। उनको लगता था कि ये ढोंग कर रही हैं, ये सब कुछ नहीं होती, मूर्ति ऐसे बच्चों के जैसे उनको लगी रहती हैं, उनको खिलाने में, उनको पिलाने में। जब वो भगवान हैं तो उनको खाने की क्या ज़रूरत, वो तो खुद सब कुछ कर सकते हैं, ऐसे उनके भाव थे। ये रेखा थी तो वो भगवान के भोग के लिए भाभी से हमेशा मना करती थी कि भाभी प्याज लहसुन का खाना मत बनाया करो क्योंकि मुझे laddu gopal का भोग लगाना पड़ता है। तो वो उस चीज़ में भी चिढ़ जाती, मतलब उसको ये लगने लगा था कि laddu gopal क्या है, ये तो सिर का दर्द बने हुए हैं। इस वजह से वो बहुत चिढ़ा करती थी कि मुझे मन का खाने को नहीं मिलता है, मैं कुछ खा नहीं सकती हूँ और घास फूस वाला खाना बनवा रहे हो, खा रहे हो और ऐसे मतलब लहसुन प्याज नहीं पड़ रही है, सात्विक भोजन बन रहा है तो उसको घास फूस लगता था, उसको नहीं लगता था अच्छा। तो वो हर टाइम पे भगवान से, laddu gopal से चिढ़ी रहती थी। रेखा जितनी पूजा करती वो उतनी ही चिढ़ती। अब एक दिन क्या हुआ कि रेखा गई हुई थी अपनी फ्रेंड के यहाँ, उसकी फ्रेंड के यहाँ कुछ कार्यक्रम था तो वो गई हुई थी। अब इसको मौका मिल गया, अब ये घर में laddu gopal अकेले थे तो इसके मन में इतना मतलब ऐसे विचार आए, इतने गलत विचार आए। उसने सोचा कि ना रहेंगे laddu gopal और ना रोज़ की ये किचकिच होगी, और जब laddu gopal रहेंगे भी नहीं तो मैं अपने मन का खाना बनाऊंगी, कोई कुछ कहेगा भी नहीं। तो उसने सोचा कि मैं इन laddu gopal को खंडित कर देती हूँ। खंडित laddu gopal तो घर में रखते नहीं हैं, तो उसने क्या किया कि laddu gopal को उठाया और पटक दिया, जिसकी वजह से उनके हाथ टूट गए। एक तरफ का हाथ जो था उनका टूट गया। बेचारे laddu gopal बिना हाथ के ऐसे ही, और वहीं पे मंदिर के पास जो मंदिर था वहाँ पे रख दी। अब जब वो रेखा जी बहुत देर के बाद अपनी फ्रेंड के यहाँ से जब आती हैं, और उनकी आदत थी कि वो कहीं से भी बाहर से आती थी तो अपने laddu gopal के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ लाती थी, क्योंकि वो छोटे से थे, बाल रूप में थे, तो उनका भाव था कि एक जैसे छोटे बच्चे के लिए वो करते हैं ना, कोई बाहर से आता है तो कुछ लेके आओ तो उनको बहुत अच्छा लगता है, वैसे ही हमारे laddu gopal होते, यही भाव रेखा जी का था। तो वो हमेशा बाहर से कुछ आती थी तो हमेशा कुछ ना कुछ लेके आती थी। अब बड़े भाव से वो अपने laddu gopal के लिए लेके आती हैं, जाती हैं अपने laddu gopal के पास उनका भोग लगाने के लिए, और जब देखती हैं कि वहाँ तो वो है नहीं, और जब नीचे नज़र जाती है तो laddu gopal नीचे पड़े हुए थे, उनका हाथ कहीं और पड़ा हुआ था, मतलब टूटा हुआ हाथ। और जब ये देखती है ना तो उनकी हालत पूछो मत कि कैसी हुई होगी। इतना रोती हैं, इतना रोती हैं, उनको laddu gopal को गोदी में लेती हैं और सीधे जाती हैं भाभी के पास, क्योंकि भाभी के अलावा घर में कोई था ही नहीं। तो फिर वो पूछती है कि ये कैसे हुआ, तो वो कहती है मुझे नहीं पता। भाभी साफ मना कर देती है कि मुझे नहीं पता है, और गिला गिरा दी होगी, बिल्ली गिरा दी होगी या गिर गए होंगे, लुढ़क गए होंगे, मुझे क्या पता, मैं तो उनकी सेवा करती हूँ नहीं, करती ही नहीं हूँ तो मैं क्या जानूँ, ऐसे कह के मना कर देती है। लेकिन रेखा जी को सब समझ में आ रहा था कि ये बिल्ली ने नहीं किया, ये किस मतलब इन्हीं ने किया है। रेखा जी कई बार अपनी भाभी से पूछते हैं कि भाभी सच बताओ आपने किया है ना, और किया है तो क्यों किया है, और अगर आपने किया है तो आपको इसकी सज़ा ज़रूर laddu gopal देंगे, देख लेना आप। और फिर रोते हुए जाती है और जहाँ पे इनकी मतलब श्रृंगार होता है, ये कई बार श्रृंगार करवाई थी, उसको पता था कि वहाँ पे इनकी वो हो जाएगी, मतलब इनका हाथ सुधर जाएगा, वहाँ लेके जाती है रेखा जी और वहाँ से इनके हाथ, laddu gopal के हाथ को मतलब वो वेल्डिंग कर देते हैं या कि कैसे भी करके उनके हाथ को जोड़ देते हैं, जो ये करते हैं ना, आँख वाँख बनाते हैं, डेकोरेट करते हैं laddu gopal को, उनके पास होती है वो सुविधा, वो कर देते हैं। तो उनके पास जाके रेखा जी सही करवा के ले आती हैं अपने laddu gopal का हाथ और सीधे साफ मना कर देती हैं भाभी को कि भाभी देखो आप कुछ मत करो, आज के बाद मैं ही सब कुछ करूँगा, करूँगी laddu gopal का, और अगर आपको कष्ट हो रहा है खाना बनाने में, आपको जैसा बनाना हो आप बनाओ, आज के बाद मैं आपसे कभी नहीं बोलूँगी और मैं laddu gopal का भोजन अपने खुद से ही बनाऊँगी और आप खुश रहो, लेकिन मेरे laddu gopal को कभी हाथ मत लगाना और कभी ऐसी दोबारा गलती नहीं करना, क्योंकि ये बिल्ली नहीं कर सकती, ये आपने ही किया है, मुझे सब कुछ पता है। और देख लेना कुछ दिन के बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा। और laddu gopal का प्रकोप देखो या और या कि उनको एक सीख देनी थी उसकी भाभी को, तो क्या करते हैं कि वो कुछ नहीं, वो ऊपर जा रही, पोछा मतलब ऊपर लगा रही थी और पोछा लगा के जैसे ही नीचे उतरी है सीढ़ी में कि कैसे पैर फिसला उसका, क्या हुआ, स्लिप हो गया पैर, और वही हाथ जो laddu gopal का टूटा था वही हाथ उसको सीढ़ी से गिर के टूट जाता है। फिर मतलब टूटने के बाद जब वो हॉस्पिटल जाती है, कुछ दिन तक प्लास्टर बंधा रहता है, फिर रेखा जी कहती है कि देखो भाभी आपका भी वही हाथ टूटा ना, और अभी बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, तो आप समझो इस बात को कि वो भगवान है, वो कोई खिलौना नहीं है, और वो मतलब वो सब कुछ कर सकते हैं, अंतर्यामी है, वो सब जानते हैं। आप किसी से कितना भी झूठ बोलो लेकिन उनसे आप और अपने आप से झूठ मत बोलो। तो आप बता दो आपने ही किया था ना, तो फिर वो जो भाभी होती है वो रोते हुए कहती है कि हाँ रेखा, मैंने ही मतलब मेरे ही नादानी थी, मेरे ही मूर्खता थी जो मैंने इतना बड़ा अपराध किया और उसकी सज़ा मुझे मिल गई है। और मैं समझ गई हूँ कि laddu gopal सच में होते हैं, जागृत होते हैं और वो अगर उनके भक्त उनकी सेवा करते हैं तो उसको वैसा फल देते हैं और अगर उनको कोई गलत तरीके से उनकी, उनके साथ करता है तो वो उसकी भी सज़ा देते हैं। तो मैं समझ गई इस बात को और आज से मैं भी laddu gopal की सेवा करूँगी। भगवान मेरा हाथ ठीक कर दें जल्दी। और भगवान की कृपा से, laddu gopal की कृपा से उसकी भाभी का हाथ ठीक हो जाता है और वो भी रेखा जी की तरह ही सेवा करने लगती है। और जिस चीज़ के लिए चिढ़ती थी कि भोजन में लहसुन प्याज खाऊंगी और मुझे मतलब बिना लहसुन प्याज का अच्छा नहीं लगता, ये सब कुछ था उसके मन में, लेकिन जब से वो laddu gopal की सेवा करने लगी तो वो भी सात्विक हो गई। अब उनके मन में भी कभी ये नहीं आता है कि मैं लहसुन प्याज का भोजन करूं, कि मैं बाहर जाके कुछ खाऊं, मतलब ये सब चीज़ें, एग वैग जो खाती थी पहले, अब वो बिल्कुल एकदम से रेखा जैसे सात्विक हो गई है। और दोनों नंद भाभी मिलके बहुत अच्छे से laddu gopal की सेवा करते हैं। तो laddu gopal जो है ना, सच में बहुत दयालु है और अपने भक्तों को कैसे अपने रास-, सही रास्ते पर लाना है ये उनको पता होता है। और जिस घर में laddu gopal विराजित होते हैं ना, उन घर में किसी भी सदस्य की इस तरीके के अगर भाव हैं भी तो उनकी कृपा से वो कुछ ना कुछ ऐसा चमत्कार करते हैं कि सबके जो भाव हैं वो सबके भाव अच्छे हो जाते हैं और सबका मन laddu gopal के चरणों में लगता है और उनकी सेवा में लगता है। तो इतने दयालु, इतने कृपालु होते हैं laddu gopal. तो आप सब जिसके घर में भी laddu gopal है ना, वो सब आप बहुत अच्छे से laddu gopal की सेवा करिए, निस्वार्थ भाव से उनकी सेवा करिए, कभी कुछ मांगिए नहीं, क्योंकि उनके सामने मांगने की ज़रूरत ही नहीं है। वो सब समझते हैं, समय आने पर आपको सब कुछ मिलेगा। तो थोड़ी सा धैर्य बना के रखिए और laddu gopal की सेवा अपने भगवान की जिस भी इष्ट को मानते हैं आप, बहुत मन लगा के करिए। भगवान आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। तो बोलिए राधे राधे।